जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planter में आप लोगों का स्वागत है। आज एक जो टॉपिक पे हमने वीडियो प्लान किया है, आप सभी लोगों ने जो है रिपोर्टिंग करी होगी और रिपोर्टिंग के बाद में जो है नई ग्रोथ आ गई होगी आप लोगों के प्लांट्स में भी, उम्मीद करता हूँ। और नहीं आई है तो अभी एज जैसे मौसम थोड़ा सा फेवरेबल होएगा तो नई ग्रोथ जो है प्लांट में स्टार्ट हो जाएगी। मगर समस्या कहाँ आ रही है कि कई लोगों के नई ग्रोथ नहीं आ रही है, पॉसिबिलिटी है कि रूट्स जो हैं मीडिया को नहीं पकड़ रही हैं प्रॉपरली। तो इसी बारे में आज का वीडियो हमने प्लान किया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो दोस्तों आप सब देख रहे होंगे इधर हम लोग जो है एक ब्लैक कलर का सा लिक्विड जो है सभी पॉट्स के अंदर हम लोग डाल रहे हैं, जिनको भी हमने रिपोर्ट किया है अभी रिसेंटली। तो इसको डालने के पीछे क्या कारण है, हम क्यों डाल रहे हैं, तो यही जो है आज हम डिस्कस कर रहे हैं एक्चुअली। तो दोस्तों आप सभी ने रिपोर्ट किया होगा तो आपने एक चीज़ देखी होगी, जिसको हमने इंस्टेंटली रिपोर्ट किया है तो उसमें तो ग्रोथ आने लग गई है, या जिसको हमने सॉफ्ट प्रून किया है जिसमें मतलब ब्रांचेस हमने छोड़ी हैं बारीक वाली, उसके अंदर भी जो है नई ग्रोथ आ गई है। और जो हमने जो है हैंग किए थे या जिनको हफ्ते पंद्रह दिन हमने बाहर रख लिया था, या रिपोर्ट में हमने थोड़ा टाइम लगाया, या रिसेंटली आपने कोई परचेज़ किए हैं नए, तो उनमें जो है नई ग्रोथ के साइन थोड़े से स्लो दिख रहे हैं। तो स्लो दिखने के पीछे एक कारण तो क्या होता है दोस्तों कि मौसम में जो है बदलाव है। अभी भी सर्दी, जैसे आप देख रहे होंगे मैंने स्वेटर पहना हुआ है, तो दिन में जो है भले ही तेज़ थोड़ी सी गर्मी रहती है राजस्थान में, मगर सुबह शाम और रात को जो है अभी भी ठंड है हल्की हल्की। और जो है अभी हमने फैंस जो है ऑन नहीं करे, मतलब पंखे नहीं चले हैं, ना ही कोई कूलिंग का सिस्टम हमने चालू किया है। तो समस्या कहाँ आ रही है कि प्लांट को जो है अभी हम ज़्यादा पानी तो दे नहीं सकते, और कम पानी देंगे तो उसकी रूट्स डेवलपमेंट जो है होंगी नहीं। तो इसके लिए जो है दोस्तों आप देख रहे होंगे तो हम लोग जो है हमारे सभी जो प्लांट्स जो हैं जिनको भी हमने रिपोर्ट किया था, भले उसमें ग्रोथ के साइन है या नहीं है, तो हमने जो है उसमें Humic Acid का लिक्विड हम लोग डाल रहे हैं। तो दोस्तों Humic Acid का लिक्विड डालने से क्या होगा, Humic Acid हमने जो है इसके अंदर 100 ml लिया है और 10 लीटर हमने पानी लिया है। और एज़ पर अवेलेबिलिटी या एज़ पर प्रिस्क्राइब्ड आप जो भी ख़रीदें मार्केट से, उसके ऊपर जो सजेस्टेड डोज लिखी हो उसके अकॉर्डिंग जो है आप पानी मिला सकते हैं। पानी के अंदर जो है एज़ पर मैं जैसे डाल रहा हूँ, मैं तो जो है हंड्रेड एम एल पर टेन लीटर्स वाटर के अंदर ऐड कर रहा हूँ, जो मैं परचेज़ करके लाया हूँ वाली Humic Acid. तो दोस्तों इसका नाम ही एसिड होता है, पर ऐसा जो है ये एसिडिक नहीं होती है कि जो हम डालने से जो है रूट्स बर्न हो जाएंगे। बहुत कोई इस तरीके का अपने को फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करना है अभी पॉट्स के अंदर जो रूट्स को बर्न कर दे, या जैसे डीएपी है, यूरिया है, या पोटाश है, या केमिकल वाले जो स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र वो आपको ऐड नहीं करें। Humic Acid जो होता है एक तो नॉन रिएक्टिव होता है, हम किसी के साथ भी मिक्स कर सकते हैं नॉर्मली, जो भी आप कोई फर्टिलाइज़र या पेस्टिसाइड इन फ्यूचर कभी यूज़ करें तो जो है ये नॉन रिएक्टिव टाइप है, आप डाल सकते हैं रूट्स में, और फंगिसाइड के साथ भी बहुत सारे लोग डालते हैं। तो इसको जो है रूट्स में डालने से क्या होगा दोस्तों कि ये जो है थोड़ा रूट डेवलपमेंट को फास्ट करता है, क्योंकि हमने जो है फंगिसाइड डले हुए हैं अभी पॉट्स के अंदर, हमने जो है प्लांट के ऊपर भी फंगिसाइड लगाया हुआ था, फिर उसके बाद में मीडिया में भी काफ़ी लोगों ने फंगिसाइड डाला हुआ। तो फंगिसाइड से जो है Humic Acid को कोई नुकसान नहीं होता। माइकोराइजा ट्राइकोडर्मा है वो ज़रूर जो है डैमेज हो जाते हैं फंगिसाइड डालने से। तो आप भी अगर आपके प्लांट के अंदर नई ग्रोथ नहीं आ रही है, नई फुटान नहीं आ रही है, तो अपने को क्या करना है, सिंपली जो है Humic Acid लाइए और पानी में घोल करके अपन जो है पौधे में डालेंगे तो रूट्स उसकी थोड़ी सी फास्ट ग्रोथ करेंगी, नई रूट्स आने लग जाएंगी और नई ग्रोथ आने लगेगी रूट्स के अंदर तो फुटान भी आने लग जाएगी। क्योंकि प्रॉब्लम क्या हुई कि हमने जब हैंग किए तो उसकी जो एक्चुअली जो न्यूट्रिशन चूसती हैं या पानी को जो एब्जॉर्ब करती हैं वो रूट्स ड्राई आउट हो जाती हैं। तो नई ग्रोथ और नई लाने के लिए आप जो है, हम भी आज जो है Humic Acid जो है सभी पॉट्स के अंदर डाल रहे हैं। तो आपको भी अगर लगता है कि नई ग्रोथ आने में कुछ पॉसिबिलिटी है और आपको ने देखा कि फंगस नहीं है प्लांट के अंदर और फंगस नहीं होने की वजह से भी जो है फिर भी जो है अपना प्लांट जो है प्रॉपरली ग्रो नहीं कर रहा है या नए ग्रोथ के साइन नहीं आ रहे हैं, तो एक बार आप भी जो है Humic Acid वाला लिक्विड डाल के ट्राई कर सकते हैं पानी में मिक्स करके। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।